डियर स्टूडेंट, आज हम स्टार्ट करें क्लास सेवन। क्लास सेवन का फर्स्ट चैप्टर। फर्स्ट चैप्टर हमारे पास आएगा मेजरमेंट। एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है हमारे पास, जो कि हमें आज ही नहीं आगे भी बहुत काम आएगा। आगे हम जब भी किसी न्यूमेरिकल को पार्ट को सोल्व करेंगे तो हमें इस चैप्टर का एक पार्ट हमेशा काम आएगा। तो हम स्टार्ट करते हैं। आज हमारा पहला चैप्टर है और पहला लेक्चर है हमारे पास मेजरमेंट। चैप्टर का नाम है हमारे पास मेजरमेंट। मेजरमेंट आज के हम इस लेक्चर में इस मेजरमेंट जो हमारे पास फर्स्ट चैप्टर है इसमें हम इंट्रोडक्शन लेंगे। फर्स्ट चैप्टर हम फर्स्ट टॉपिक क्या लेंगे, इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन के बाद हम लेंगे systems of unit. System of units means हमारे पास आज का जो टॉपिक है फर्स्ट तो हमारे पास इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन में हम ये देखेंगे कि मेजरमेंट में हमें क्या, क्यों तो इसकी हमें ज़रूरत हुई और क्या-क्या इससे हमारे पास बेनिफिट्स हुए। इसके बिना हम अगर नहीं लेते हैं, अगर हम मेजरमेंट सिस्टम को यूज़ नहीं करते हैं तो क्या-क्या हमारे पास इसके ड्रॉबैक होते हैं। इसके बाद हम यूज़ करें कि अब जब हमें इसकी ज़रूरत है तो अगर हमें किसी की भी ज़रूरत होती है तो हम उस चीज़ को बनाने की कोशिश करें। बनाते टाइम उसको हम अलग-अलग मेथड से बनाते हैं। जब हम अलग-अलग मेथड से बनाएंगे तो वो कौन-कौन से मेथड है और कौन से मेथड को आज के टाइम पर हम इसको फॉलो करते हैं। तो सेकंड पॉइंट हमारे पास आएगा यहाँ पर सिस्टम्स ऑफ यूनिट। इस सिस्टम ऑफ यूनिट में हम चार मेथड्स को स्टडी करेंगे। फर्स्ट हमारे पास आएगा एफपीएस। फर्स्ट सिस्टम हमारे पास आएगा एफपीएस सिस्टम। सेकंड हमारे पास आएगा सीजीएस। थर्ड हमारे पास है एमकेएस और फाइनली हमारे पास आएगा एसआई सिस्टम। इन चारों को हम वन बाय वन स्टडी करेंगे कि इनमें क्या-क्या चेंजेस हुए। स्टार्टिंग में हमने यहाँ से की थी, फिर हम यहाँ तक किस तरह से आए और फाइनली इस पे आने के बाद हमने किस तरह का इसको यूज़ किया। तो हम स्टार्ट करते हैं इंट्रोडक्शन से कि इंट्रोडक्शन मीन्स, अब बात करते हैं मेजरमेंट की। अब मेजरमेंट एक ऐसा टॉपिक है जो कि हमारे डे टू डे लाइफ में हमारे बहुत काम आता है। आज हमें कोई भी चीज़ परचेज करनी हो या कोई भी चीज़ सेल करनी हो या कोई चीज़ हमें किसी को देना हो या किसी से लेना हो तो हम उसके लिए जो यूज़ करते हैं, जैसे अगर हम बात कर रहे हैं हमारे पास डेली घर के यूजेस में आज हमें कोई खिलौना लेना है या फिर हमें कोई डोल लेनी है, कोई बॉल लेनी है, किसी से भी अगर हमें कोई भी चीज़ एक्सचेंज करनी है, बुक्स लेनी है, तो हम उससे ये, या तो ये बोलेंगे टू बुक्स या फिर हम बोलेंगे उससे वन बुक। क्या हम इन दोनों को अलग-अलग नहीं बोल सकते थे? हम ऐसे भी तो बोल सकते हैं कि टू अलग हो जाए और बुक्स अलग हो जाए। अगर इन दोनों को हम अलग-अलग कर देते हैं तो इसका कोई मीनिंग नहीं निकलेगा। टू, मैंने कहा टू, अब टू से क्या समझेगा आपका फ्रेंड से आपको कोई चीज़ लेनी है या उसको देना है तो आप टू से क्या समझ में आएगा? टू हमारे लिए अकेला कुछ नहीं है। हमने कहा बुक्स, अब बुक क्या है, वो कोई सी भी बुक्स दे सकता है आपको, एक भी दे सकता है, एक दो भी दे सकता है, तीन भी दे सकता है। तो ये दोनों अलग-अलग जब हो जाते हैं तो ये हमारे पास किसी काम के नहीं है, इनसे हमें कोई बेनिफिट नहीं होगा, ना तो हम उससे बुक ले पाएंगे ना ही हम उसको बुक दे पाएंगे। तो इंट्रोडक्शन में हम ये चीज़ देखें कि इसकी ज़रूरत क्यों है। आज हमसे कहा जाए, आपके यहाँ हमारे घर में हमसे किसी ने कहा कि बेटा घर किसी सी शॉप से वन के जी शुगर, हमने लिखा वन के जी शुगर, तो इसमें वन के जी और शुगर तीनों एक तीन क्वांटिटीज मिलकर जब जाके हम सही मटेरियल घर लेकर आएंगे। अगर हमसे कहा जाए कि वन लेकर आओ तो वन क्या, कुछ भी नहीं है अकेला। चलो ये कह दिया जाए वन के जी लेकर आना है, कोई मटेरियल हमसे मंगवाया गया, उससे लिए कहा कि वन के जी लेकर आ, वन किलोग्राम लेकर आना है। के जी को हम पूरा लिख लेते हैं, कुछ बच्चों को शायद समझ में ना आए, तो वन किलोग्राम हमें लेकर आना है। तो वन किलोग्राम क्या है, कुछ नहीं है। वन किलोग्राम क्या ले सकते हैं, बहुत सारे मटेरियल जो हम वन किलोग्राम ले, लेकिन अगर हम इसके साथ उस मटेरियल का नाम लिखेंगे जो हमें लेकर आना है, तब जाकर ये एक मीनिंगफुल स्टेटमेंट बनता है, अदरवाइज इसका कोई मीनिंग नहीं रहेगा। ठीक है, तो बात समझ में आई मेजरमेंट हमारे लिए क्यों ज़रूरी है। तो डे टू डे लाइफ में हमें मेजरमेंट आना बहुत ज़रूरी है, हमें मेजरमेंट करना आना चाहिए कि हमें कोई चीज़ परचेज करनी है। चलो ये तो हमारे पास एक शॉप वाली बात हो गई। आज मुझसे किसी फ्रेंड ने कहा कि मुझे एक थ्रेड चाहिए, उसने मुझसे कहा मुझे एक थ्रेड चाहिए। अब वो फ्रेंड और मुझ में या उन दोनों फ्रेंड्स में जिन्होंने एक दूसरे से कुछ मांगना है लेना है, उन दोनों की हेल्थ और हाइट दोनों डिफरेंट है। दोनों क्या है, डिफरेंट। उसने कहा कि मुझे इतना थ्रेड चाहिए, उसने क्या कहा, इतना थ्रेड मुझे चाहिए। लेकिन जो दूसरा फ्रेंड था उसकी हाइट अगर कम है तो उसके लिए ये थ्रेड क्या हो जाएगा, उसकी थ्रेड की हाइट क्या हो जाएगी, कम। तो क्या हमें हमारी ज़रूरत पूरी हुई? हमने उससे लिया भी सही, लेकिन हमारी ज़रूरत आज भी पूरी नहीं हुई, क्योंकि हमने उससे मांगा कितना था, इतना, लेकिन उसने अपने अकॉर्डिंग, वो अपनी जगह सही है, उससे हमें क्या कहा था कि इतना लेकर दो, उसने इतना ही मेज़र किया, लेकिन किसके अकॉर्डिंग, अपने हाथ के अकॉर्डिंग उसने इतना मेज़र किया। ठीक है, और उसने क्या किया, अपने हाथ के अकॉर्डिंग, उसके हाथ की हाइट कम थी, उसने काटा और आपको दे दिया। मीन्स हमें रिक्वायरमेंट तो थी इस लेंथ की, हमें रिक्वायरमेंट थी इस लेंथ की, बट हमें मिला कौन सा, हमें रिक्वायरमेंट इस लेंथ की थी पर हमें उसके अकॉर्डिंग मिला कितना, इतना। तो क्या हमारी रिक्वायरमेंट फुलफिल नहीं हुई। इसके लिए भी हमने आगे जाकर मेजरमेंट वाले सिस्टम में जो हमने कहा था हम सेकंड टॉपिक पढ़ेंगे, उसमें हमने बहुत से चेंजेस किए। तो अलग-अलग सिस्टम यूज़ किए, अलग-अलग सिस्टम यूज़ करने के बाद फिर हम यहाँ तक पहुँचे।
तो हमारे पास यहाँ पर हमारे पास बात कंप्लीट होती है कि हमें मेजरमेंट क्यों पढ़ना चाहिए, मेजरमेंट हमें क्यों यूज़ करना चाहिए। विदाउट मेजरमेंट हमारे पास बहुत सारी दिक्कतें आ जाती है, ठीक है। तो इस मेजरमेंट सिस्टम में हम दो टॉपिक्स और स्टडी करेंगे। एक तो हमारे पास यूनिट और एक है हमारे पास न्यूमेरिकल वैल्यू। न्यूमेरिकल वैल्यूज जैसा भी हमने लास्ट में दो से तीन एग्जाम्पल हमने बात की थी, जैसे हमने बात की थी किसकी, वन के जी शुगर। चलो शुगर को हम, शुगर की जगह हम कोई और मटेरियल हमेशा ले सकते हैं, लेकिन यहाँ पर दो इंपॉर्टेंट फैक्टर है, first is a one and second one is a kilogram. ये दोनों हमारे पास क्या है, वन तो क्या है हमारे पास एक न्यूमेरिकल वैल्यू है और किलोग्राम क्या है हमारे पास एक यूनिट है। किलोग्राम हमारे पास क्या है, एक यूनिट है। तो इन दोनों को पढ़ना भी हमारे पास क्या जरूरी, बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है कि यूनिट क्या है और न्यूमेरिकल वैल्यू क्या। अगर इन दोनों को हम अलग-अलग कर देते हैं तो उस वर्ड का हमारे पास कोई मीनिंग नहीं निकलता, वो एक बिल्कुल मीनिंगलेस वर्ड हो जाता है हमारे लिए। कब? जब इन दोनों को हम क्या कर दें, अलग-अलग। इसलिए यूनिट भी हमारे लिए ज़रूरी है और न्यूमेरिकल वैल्यू भी हमारे लिए ज़रूरी है। A unit of a measurement is defined as magnitude of the quantity measured. Unit क्या है हमारे पास, हम यूनिट की डेफिनेशन लिख लेते हैं। यूनिट है क्या हमारे पास, definite magnitude of quantity. Unit क्या है हमारे पास, डिफाइनाइट मैग्नीट्यूड ऑफ क्वांटिटी, ठीक है। यूनिट क्या है हमारे पास, डिफाइनाइट मैग्नीट्यूड ऑफ क्वांटिटी। अब वन लेना है, टू लेना है, थ्री लेना है, लेकिन ये, ये यूनिट को हम क्या क्या लिख सकते हैं, वन टू थ्री फोर। तो ये है सब क्या, एक क्वांटिटी है जितना हमें रिक्वायर है, मतलब एक फाइनाइट डिफाइनाइट क्वांटिटी है, उसी को हम क्या बोलेंगे, यूनिट। इसके बाद न्यूमेरिकल विच एक्सप्रेस, अब हमने ये ले लिया one two three four five, sorry definite magnitude of quantity. जो क्वांटिटी हमें लेनी है, जैसे हमें क्या क्वांटिटी लेनी है, किलोग्राम में लेना है, लीटर में लेना है, उसका जो मेजरमेंट है वो हमें किससे शो करेगा, यूनिट से। वो किलोग्राम हो सकता है, मीन्स किसी का मास हो सकता है, वो हमारे पास लेंथ हो सकती है, मतलब उसको हम मीटर में यूज कर लेंगे, ठीक है। इस तरह से हम definite magnitude of quantity is known as unit. इसके बाद न्यूमेरिकल वैल्यू, न्यूमेरिकल वैल्यू क्या डिफाइन करेगा हमारे पास, which express the magnitude of of quantity, that is how many times the amount is in the quantity. तो ये हमारे पास डेफिनेशन हो जाती है। अब हमारे पास definite magnitude of the quantity that is unit and which express the magnitude, sorry, magnitude of quantity that is how many times the amount is in a quantity. ये तो हमारे पास क्वांटिटी आ गई। अब अगर न्यूमेरिकल वैल्यू ये एक्सप्रेस करेगी जैसे 2, 3, 4, 5, 6 कि वो कितना मल्टीपल है हमारी क्वांटिटी का। हमें 1 केजी लेना है, 2 केजी लेना है, 3 केजी लेना है, 4 केजी लेना है। अब इन दोनों को कौन कौन सी पार्ट्स आ गए हमारे पास, एक UNIT आ गया, एक न्यूमेरिकल वैल्यूज आ गया। इन दोनों को हम क्या करेंगे, अब जब ये दोनों चीजें मिल जाएगी, कौन कौन सी, UNIT एंड न्यूमेरिकल वैल्यूज, तो हमारे पास एक क्वांटिटी बनती है फिजिकल क्वांटिटी। अब क्या बात करेंगे हम इसकी, फिजिकल, जो मीनिंगफुल वर्ड बनेगा, जो मीनिंगफुल डेटा बनेगा उसको हम क्या बोलेंगे, physical quantity. Means unit and numerical value and unit, numerical value and unit. अब यहाँ पर जाकर हमारे पास जब दोनों क्वांटिटीज को हम मर्ज कर देंगे, न्यूमेरिकल वैल्यूज एंड UNIT, जब हम दोनों को मर्ज कर देंगे तब जाके हमारे पास एक मीनिंगफुल डेटा आएगा जिसको हम क्या बोलेंगे, फिजिकल क्वांटिटी। हम आगे जाकर इनको भी स्टडी करेंगे फिजिकल क्वांटिटीज हमारे पास कितने टाइप्स की आएगी, उनको हम आगे जाके स्टडी करेंगे। तो यहाँ पर हमारे पास हल्का सा इंट्रोडक्शन हमने ले लिया है कि हमारे पास क्या है मेजरमेंट, हम क्यों पढ़ना चाहते हैं और अगर इसको हम नहीं पढ़ते हैं तो क्या-क्या गड़बड़ या क्या-क्या दिक्कतें हमारे पास आ सकती है। इसमें एक एग्जाम्पल लें, जैसे हमसे किसी क्या कहा गया 8 किलोग्राम, कोई क्वांटिटी हमारे पास 8 किलोग्राम, हमसे क्या कहा गया कि आपके पास एक क्वांटिटी है, उसकी क्या फिजिकल डेटा क्या दिया हुआ 8 किलोग्राम। इसका मीनिंग क्या है हमारे पास कि जो मटेरियल हम ले रहे हैं वो कितना टाइम ज़्यादा है, 8 टाइम।
जो भी मटेरियल हम परचेज कर रहे हैं, राइस हो सकती है, शुगर हो सकता है, एक्स वाई जेड जो भी हमें परचेज करना है, वो उससे मल्टीपल, कितना मल्टीपल है? 8 टाइम। वो कितना मल्टीपल है हमारे पास? 8 टाइम। गिवन क्वांटिटी से वो कितना ज़्यादा मल्टीपल है? 8 टाइम। तो फर्स्ट पार्ट है हमारे पास इंट्रोडक्शन, यहाँ पर हमारे पास कंप्लीट। तो इस तरह से हमारे पास ये हमें बात समझ में आई कि हमारे पास जो न्यूमेरिकल है, सॉरी मेजरमेंट है, वो हमें क्यों पढ़ना चाहिए, मेजरमेंट के बिना हमें कितनी सारी प्रॉब्लम्स का फेस करना पड़ेगा। तो उसके लिए हमारे पास हमने एक सिस्टम बनाया, systems of unit, systems of unit, S Y S, systems of unit. इस सिस्टम ऑफ यूनिट में सबसे पहले हम स्टडी करेंगे एफ पी एस सिस्टम की। किसकी? एफ पी एस सिस्टम में। एफ पी एस सिस्टम का क्या है हमारे पास? हमारे पास है foot, pound and second. F P S system का फुल फॉर्म क्या हो गया? Foot, pound and second. Foot किसके लिए काम आएगा, पाउंड किसके लिए काम आएगा और सेकंड। फुट हमारे पास हम किसमें को मेजर करेंगे? लेंथ को। फुट में हम किसको मेजर करेंगे? लेंथ में। पाउंड में हम किसको मेजर करेंगे? मास को। पाउंड को हम किसमें मेजर करेंगे? मास को। सेकंड ये हमारे पास है टाइम फैक्टर। मींस जो फर्स्ट सिस्टम हमने यहाँ पर डेवलप किया वो फर्स्ट सिस्टम कैसा था हमारे पास? एफपीएस सिस्टम। उस एफपीएस सिस्टम के अकॉर्डिंग जो हमारे पास एफ रिप्रेजेंट कर रहा है वो फुट को, और फुट में को हम फुट किसकी यूनिट है हमारे पास या फुट क्या है, जो हम लेंथ मेजर करते हैं उसको हम किसमें लिखते थे? फुट में। 1 फुट, 2 फुट, 3 फुट। इस तरह से हमारे पास जो मास आएगा उस मास को हम किसमें मेजर करते थे? पाउंड में। और टाइम, जो टाइम की सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट है हमारे पास वो क्या है? सेकेंड। हम ऐसे समझते हैं यहाँ पर कि टाइम की सबसे छोटी यूनिट हम कौन सी यूज कर रहे हैं यहाँ पर? सेकंड। और भी छोटी होती है, ठीक है, उसको हम बाद में दिक्कत डिस्कस करेंगे। तो टाइम को हम किसमें मेजर करते हैं? सेकंड में। ये पहला सिस्टम था हमारे पास एफपीएस सिस्टम। अब इसके बाद जो सेकंड सिस्टम आया हमारे पास, कैसा आया हमारे पास? Second system. सेकंड सिस्टम हमारे पास आया सीजीएस सिस्टम। सेकंड सिस्टम हमारे पास कौन सा आया? CGS system. इस सिस्टम में थोड़ा सा चेंजेस किया गया। अब थोड़े से चेंज करके क्या क्या करे गए वो देखते हैं। सेंटीमीटर ये रिप्रेजेंट करेगा ग्राम और एस रिप्रेजेंट कर रहा है यहां पर हमारे पास सेकंड। मींस मेजरमेंट हमने वही किया है अभी भी, लेंथ, मास एंड टाइम। किस किस को मेजर कर रहे हैं? लेंथ, मास और टाइम। लेकिन एफपीएस सिस्टम में हम लेंथ को फुट में मेजर कर रहे थे, बट सीजीएस सिस्टम में हमने थोड़ा सा चेंजेस कर दिए यहाँ पर।
अब हम लेंथ को किसमें मेजर कर रहे हैं? सेंटीमीटर में। लेंथ को हम किसमें मेजर कर रहे हैं? सेंटीमीटर में। और मास को हम किसमें मेजर कर रहे हैं? ग्राम में। और सेकंड को हम किसमें मेजर कर रहे हैं? टाइम। टाइम को किसमें मेजर कर रहे हैं? सेकंड में। तो ये हमारे पास सेकंड सिस्टम आ गया था जिसको डे टू डे हमने, जैसे स्टार्टिंग हमने कहाँ से की थी? एफपीएस से। उसके बाद हम कहाँ पर आ गए? सीजीएस। ठीक है, अभी हमने दो सिस्टम्स की स्टडी की है, अभी हमारे पास टू सिस्टम्स और रिमेनिंग है। इसके बाद हम थर्ड सिस्टम पर आते हैं। अब थर्ड सिस्टम हम क्या करते हैं देखते हैं। मेजरमेंट हम उन्हीं पार्ट्स का, उन्हीं क्वांटिटीज का कर रहे हैं जो अभी तक करते आए हैं। फर्स्ट हमारे पास लेंथ, मास एंड टाइम, ये हमें याद रखना है, length, mass and time. Third system में हमने स्टडी की एम के एस। जो थर्ड सिस्टम हमारे पास आया वो क्या आया? एम, के और एस। थर्ड सिस्टम हमारे पास क्या आया? M K S. M K S में हमने एम रिप्रेजेंट करेगा हमारे पास, सॉरी मीटर, एम के रिप्रेजेंट कर रहा है हमारे पास किलोग्राम और एस हमारे पास सेकंड। ठीक है, मींस अब लेंथ को हम किस में मेजर करेंगे? मीटर में लेंथ, और मास को हम किसमें मेजर कर रहे हैं? किलोग्राम में, और टाइम को हम किसमें मेजर करेंगे? सेकंड में। तो ये हमारे पास थर्ड सिस्टम आता है एम के सिस्टम, जिसमें हम लेंथ को मीटर में, मास को किलोग्राम में और टाइम को हम सेकंड में मेजर करते हैं। अब इस सिस्टम के बाद एक सिस्टम ऐसा आया जिसको इंटरनेशनल हम यूज करते हैं। अब हमारे पास फोर्थ सिस्टम आता है, हमारे पास कौन सा? एसआई सिस्टम। फोर्थ आया हमारे पास SI system, international system of unit. इस सिस्टम को क्या कहा गया? और इंटरनेशनल सिस्टम्स ऑफ यूनिट। ठीक है, इस सिस्टम में थोड़ा सा मॉडिफिकेशन किया गया, एक्सटेंशन ऑफ, ऑफ एम के सिस्टम। ठीक है, ये किसका एक्सटेंशन है हमारे पास? इस एम के सिस्टम को थोड़ा सा और मॉडिफाई किया गया, इसमें इन तीन क्वांटिटीज के अलावा कुछ और क्वांटिटीज को भी लिया गया। हम उन क्वांटिटीज की लिख लेते हैं, वो क्वांटिटीज कौन-कौन सी थी हमारे पास। नॉर्मली अभी तो हम जितने भी सिस्टम पढ़कर आए उनमें तीन क्वांटिटीज की बात हुई थी, लेकिन अब इस सिस्टम में हम किसकी बात करेंगे? इसमें हम कुछ सेवन क्वांटिटीज की बात करेंगे, जैसे उनको कहते हैं बेसिक क्वांटिटीज, बेसिक क्वांटिटी वो कितनी होगी हमारे पास? सेवन। और उनको एसआई यूनिट में क्या लिखा जाता है? तीन पार्ट, तीन तो हम पढ़ते हुए आए रहे हैं, लेंथ, मास। लेंथ को इसमें यूज किया मीटर, सिंबल इसका बना दिया हमने एम। मास को हमने यहां पर यूज किया किलोग्राम, जिसको हम शॉर्ट में अभी तक लिखते हुए आ रहे हैं ग्राम। थर्ड हमारे पास है टाइम। टाइम को हमने किस में यूज़ किया? सेकंड में, जिसको हम लिखते हैं हमारा सिंबल एस। इसके बाद नई क्वांटिटी आई इलेक्ट्रिक करंट, जिसको मेजर किया एम्पियर में, सिंबल है इसका कैपिटल ए। इसके बाद टेम्परेचर, इसको यूज किया गया केल्विन, इसका सिंबल था के। ठीक है, इसके अलावा टू, टू मोर और क्वांटिटीज है हमारे पास, उनको भी हम लिख लेते हैं। टेम्परेचर के बाद हमारे पास जो बेसिक क्वांटिटी आई वो कौन सी थी, चलो उनके नंबर, नंबरिंग कर देते हैं, one two three four and five. Six quantity हमारे पास आए amount of substance, amount of substance, amount of substance जिसको हम केमिस्ट्री में मोस्टली यूज करेंगे, उनको बोला गया मोल, और इनका सिंबल दिया गया हमारे पास एम ओ एल। ठीक है, सेवन क्वांटिटीज हमारे पास जो ली गई वो हमारे पास लाइट से रिलेटेड है, ल्यूमिनस क्वांटिटी जिसको कैंडेला बोला गया, इसके यूनिट हमें दी गई कैंडेला, और इसका सिंबल है हमारे पास सी ए डी, सॉरी कैंडेला। इस तरह से हमारे पास सिस्टम्स ऑफ यूनिट को, जिसके लास्ट में जो सिस्टम हमारे पास आया वो सिस्टम कौन सा था हमारे पास, एसआई सिस्टम, जिसको हम आज भी यूज़ करते हैं। एसआई सिस्टम और सीजीएस सिस्टम को मोस्टली यूज़ करते हैं। हम आगे जितनी भी हायर स्टडीज़ में जाएंगे हम इन दोनों सिस्टम्स को मोस्टली यूज़ करेंगे। ठीक है, इनमें हमारे पास सेवन क्वांटिटीज़ को हमने इन्वॉल्व किया। पहले जो सिस्टम्स थे उनमें हम कितने क्वांटिटीज़ को यूज़ कर रहे थे, ओनली थ्री क्वांटिटीज़ को। अब हमारे पास जो आया सिस्टम उसमें हमने कितनी क्वांटिटीज़ ऐड कर ली हैं, हमारे पास फोर क्वांटिटीज़ और ऐड हुई, जिसमें टोटल मिलाकर हमारे पास हो गई सेवन। फर्स्ट हम लेंथ, लेंथ को हमने किस में यूज़ किया, मीटर, और सिंबल आया हमारे पास एम।
सेकंड है हमारे पास मास, मास को हमने किस में यूज किया, किलोग्राम, सिंबल आया केजी। इसके बाद थर्ड क्वांटिटी सेकंड, इसको भी हमने सेकंड लिखा और सिंबल है एस। इन तीनों क्वांटिटीज के अलावा फोर क्वांटिटीज हमने और इसमें इन्वॉल्व किया। उसमें फर्स्ट है हमारे पास इलेक्ट्रिक करंट, जिसका रिप्रेजेंटेशन हमने किया एम्पियर और सिंबल आया हमारे पास ए। उसके बाद नेक्स्ट है टेम्परेचर, जिसको हमने केल्विन और के। अमाउंट ऑफ सब्सटेंस, इसको हम केमिस्ट्री में मोस्टली यूज करेंगे मोल, और इसका सिंबल है हमारे पास M O L। Luminous quantity है हमारे पास लाइट से रिलेटेड, इसकी इंटेंसिटी से रिलेटेड होता है, जिसको हमने कैंडेला बोला और इसको रिप्रेजेंट करते हैं हम केडी से। तो यहाँ पर हमारे पास जो फर्स्ट चैप्टर था क्लास सेवन्थ का मेजरमेंट, उसमें हमने फर्स्ट टू टॉपिक्स की स्टडी हमने यहाँ पर कर ली है। इंट्रोडक्शन या फिर हम बोल सकते हैं उसको नीड ऑफ मेजरमेंट, कि मेजरमेंट के हमारे पास क्या-क्या रिक्वायरमेंट्स हैं। और उसके बाद हमने बात की है हमारे पास सिस्टम्स ऑफ यूनिट्स, जिसमें हमने फोर टॉपिक्स, फोर पार्ट्स को कंप्लीट किया है। फर्स्ट था हमारे पास एफपीएस सिस्टम, सेकंड था हमारे पास सीजीएस सिस्टम, थर्ड हमारे पास था एमके सिस्टम, फोर्थ हमारे पास था एसआई सिस्टम, जिसको कैसे बनाया गया था, extension of a MK system. तो यहाँ पर हमारे पास आज का लेक्चर कंप्लीट होता है, जिसमें हमने एसआई सिस्टम तक आज कंप्लीट कर लिया है। आप इसको पढ़ें, बुक से पढ़ें, या जो भी आप रेफरेंस यूज करते हैं उससे पढ़ें, और इससे रिलेटेड कुछ क्वेरीज को सोल्व करने की कोशिश करें। Thank you.